कल तक हर बात पर धौंस दिखाने वाली Mamta Banerjee के चेहरे पर आज हवाइयां उड़ रही हैं। बड़ी बड़ी बातें करने वाले Abhishek Banerjee को जेल के सपने आ रहे हैं। संदेश खाली का खलनायक Shahjahan Sheikh जब पकड़ा गया तब वो पूरी अकड़ में था, लेकिन वक्त का पहिया चला और कल तक अकड़ दिखाने वाला Shahjahan Sheikh रोता हुआ दिखने लगा। असल में Shahjahan Sheikh का एक वीडियो सामने आया जिसमें वो रोते हुए दिखाई दे रहा है। फरवरी के महीने में जब उसे अरेस्ट किया गया था तो वो काफी अकड़ में चलता हुआ नजर आया था। इतना ही नहीं, उसने वहां पर खड़े हुए कुछ लोगों को कुछ इशारा किया था। Shahjahan Sheikh का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। इसमें वो कोर्ट से बाहर आते समय वैन में बैठा हुआ दिखा और इस दौरान बाहर उसके कुछ परिवार के सदस्य समर्थक खड़े हुए दिखाई दिए। संदेश खाली कांड का मुख्य आरोपी जैसे ही अपनी छोटी बेटी को बाहर देखता है तो उसके आंसू निकलने लगते हैं और वह रोने लगता है। Shahjahan Sheikh के वीडियो पर भारतीय जनता पार्टी ने तंज कसा है। बीजेपी के I T cell के प्रमुख Amit Malviya ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वीडियो पोस्ट कर लिखा कि सारा स्वैग गायब हो गया, Mamta Banerjee का पोस्टर बॉय बलात्कारी शेख शाहजहां एक गमगीन बच्चे की तरह रो रहा है। अपराधी Anubrato Mondal जेल में है। यही वह भाग्य है जो शौकत मोल्ला, जहांगीर खान और अन्य जैसे लोगों का इंतजार कर रहा है, जिन्होंने पूरे बंगाल में आतंक का राज फैलाया हुआ है। उन्होंने आगे कहा कि जब कानून के शिकंजे में आएगा तो उसे बचाने कोई भी नहीं आएगा, यहां तक कि Mamta Banerjee भी नहीं, अपने मंत्रियों को भी नहीं बचा सकी। घड़ी चल रही है। Partha Chatterjee जेल में हैं। Abhishek Banerjee और उनकी पत्नी रुजिरा बनर्जी जांच एजेंसी से कई बार पूछताछ उनसे कर चुकी है। नंबर उनका भी आने वाला है। टीएमसी में बेचैनी है, खासतौर से भ्रष्ट और दागी नेताओं की हालत खस्ता है। प्रवर्तन निदेशालय ने शेख शाहजहां के छोटे भाई शेख सिराजुद्दीन के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी कर दिया। सिराजुद्दीन द्वारा पूछताछ के लिए केंद्रीय एजेंसी के कई समन को नजरअंदाज किए जाने के बाद लुकआउट नोटिस जारी किया गया। सिराजुद्दीन के देश से भाग जाने की आशंका के चलते ईडी ने भारत के सभी एयरपोर्ट्स और थानों को अलर्ट कर दिया। इसी बीच ईडी अधिकारियों ने शेख शाहजहां और उसके भाई आलमगीर को हिरासत में इससे पहले सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। इस साल की शुरुआत में जब उत्तर चौबीस परगना जिले का संदेशखाली शाहजहां के सहयोगियों द्वारा यौन उत्पीड़न के खिलाफ स्थानीय महिलाओं के विरोध प्रदर्शन के बाद उबल रहा था, उसके बाद हाईकोर्ट की फटकार के बाद पश्चिम बंगाल की पुलिस ने Shahjahan Sheikh को गिरफ्तार किया था। Bureau report, news of India.